वेलकम टू माई चैनल केश्वर्स किचिन हाइडरबादी बघारा बैगन शाही निजाम के दौर से हाइडरबाद का मशूर कुजीन है बिर्यानी, बघारा खाना या तहारी इन सभी के साथ ये पॉफेट साइड डिश है इसे दावतों और शादियों में अकसर बनाया जाता है तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं यहां मैंने आधा किलो बैगन लिया है एक कटोरी में एक चमच हल्दी पॉडर एक चमच मिर्ची पॉडर एक चमच नमक इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर ले और बैगन को इस तरीके से पीछे से स्लिट कर दे और यह हल्दी मिर्ची और नमक का जो मिश्रन है इसे बैगन के अंदर डाले इसी तरीके से सारे बैगन को तयार करके 10 मिनाट तक रख देंगे अब एक पैन को गरम कर लेंगे इसमें एक तिहाई कप मुंगफली ड्राइ रोस्ट करेंगे अब हम इसमें आड़ करेंगे दो बड़े चमच तिल तीन बड़े चमच कोकनेट पाउडर चार एलाइची और एक इंच दालचीनी इसे लाइट ड्राइ रोस्ट करके निकाल लेंगे ध्यान रखना है कि मसालों को ज्यादा जलाना नहीं है अब उसी पैन में एक चमच ओयल डालना है और एक कटी हुई प्यास को सौटे कर लेंगे और ठंड़ा करने के लिए रखतेंगे जब सारे मसाले ठंड़े हो जाएं तो उसमें आधा कप पानी डालके एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे नेक्स टेप में एक कडाई में आधा कप ओयल गरम करेंगे और बैगन को इसमें फ्राई करेंगे यहाँ पे ध्यान रखना है बैगन को पकाना नहीं है बस 50% तक फ्राई करके निकाल लेंगे अब इसी गरम कडाई में एक चम्मच सरसों एक चम्मच जीरा तड़कने देंगे दो साबित लाल मेच और मुठी भर कड़ी पत्ता एक भारिक कटा हुआ प्यास भूरे रंग होने पर एक बड़ा चम्मच अद्रक लसन का पेस्ट आड़ करेंगे और कच्चा पन जाने तक भून लेंगे अब इसमें एक चम्मच हल्दी पौडर एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पौडर एक चम्मच धन्या पौडर एक चम्मच जीरा पौडर इन सभी मसालों को अच्छी तरीके से भून लेंगे मसाला ना जले इसलिए हम आधा कब पानी आड़ करेंगे और मसालों को अच्छी तरीके से पका लेंगे जब मसालों में एक उबाल आ जाए तो बनाये हुआ पेस्ट मिलाएंगे कर्ची चलाते रहना है और इसे धीमी आंच में पकाना है स्वाद अनुसार नमक पांच मिनट पकाने पर मसाले इस तरीके से तेल छोड़ने लगेंगे इस स्टेज में हमें फ्राई किया हुआ बैगन डालना है और हलकी हातों से कर्ची चलाना है ताकि हमारे बैगन तूटे ना ढकन बंद करकर हमें दस मिनट पकाना है और बीच बीच में कर्ची चलाना है बैगन जब पूरी तरीके से गल जाए तो आधा कप इमली का पानी आड़ करेंगे और पांच मिनट पकाने पर हमारा डिश रेडी है एक्च्वली हाइडरबादी कुजीन में इमली का बहुत ही इस्तिमाल होता है और इसका जो टैंगी फ्लेवर है ये कोई भी डिश को बहुत ही इन्हांस करता है उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा कॉमेंट करके जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें तो फिर मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ तब तक के लिए स्टे सेफ स्टे बलेस्ट बाबाई